हेलो फ्रेंड्स, यदि आपके महीने में बहुत ज़्यादा समस्या आ रही है, भारी ब्लीडिंग हो रही है, पंद्रह बीस दिन से रुकी हुई नहीं है और लगातार आपको ब्लीडिंग होती रही है, तो डेफिनेटली आपने सोनोग्राफी ज़रूर करवा ली होगी। और अगर सोनोग्राफी में आपका अंदर का Endometrium का थिकनेस ज़्यादा आ रहा है, यानी कि आपको ये बोला गया है कि आपके अंदर की लेयर की थिकनेस बढ़ गई है, तो डेफिनेटली अब आपके मन में ये सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये Endometrium की थिकनेस क्यों बढ़ गई है, क्या इसमें कैंसर की संभावना हो सकती है, क्या इसका इलाज है, क्या इसमें बच्चेदानी निकलवानी पड़ेगी या ये मेडिसिन से ठीक हो जाएगी। तो इन्हीं सारे सवालों के जवाब लेकर मैं Dr Sushila Saini आज आपके सामने उपस्थित हूँ। आज हम बात करने जा रहे हैं endometrial thickness के बारे में। जनरली जब भी, भी किसी महिला को बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होती है, क्लॉट्स पास होने लगते हैं, क्रैम्प्स आ रहे होते हैं, तो उसको ये लगता है कि शरीर में नीचे भारीपन लगने लगता है। तो जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर एक रूटीनली एक ट्रांसवेजाइनल सोनोग्राफी ज़रूर करवाते हैं। और जैसे हम सोनोग्राफी करते हैं तो हमें पता चलता है कि uterus के अंदर कोई बीमारी है या नॉर्मल है। तो बीमारियों में अगर हैवी ब्लीडिंग का कोई पेशेंट है तो जनरली उसमें कोई फाइब्रॉइड हो सकता है, पॉलिप हो सकता है, अंदर का लेयर का थिकनेस यानी endometrial thickness बढ़ सकती है, या फिर उसमें कोई एंडोमेट्रियोसिस या एडिनोमायोसिस टाइप की कोई बीमारी हो सकती है। तो इनमें से यदि आपके और कोई बीमारी ना हो कि सिर्फ अंदर के लेयर का थिकनेस ज़्यादा आ रहा है, तो फिर हमें ये सोचना पड़ता है कि आखिर ये थिकनेस क्यों बढ़ी है। तो जो मोस्ट कॉमन कारण है वो एज के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है, यानी कि अगर ये यंग एज में है, महीने के बीच के दिनों में सोनोग्राफी की गई है, यानी पंद्रहवें सोलहवें दिन के जब Endometrium की थिकनेस मैक्सिमम होती है, तो ये एब्सोल्युटली नॉर्मल है। बट यदि ये महीने की शुरुआती अवस्था में की गई, यानी कि पंद्रह दिन की ब्लीडिंग होने के बाद भी अंदर की लेयर की थिकनेस अगर ज़्यादा आ रही है, तो डेफिनेटली कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में फिर फर्दर इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसके साथ ही अगर ये मीनोपॉजल लेडी में, यानी कि जो पेरी मीनोपॉजल होती हैं, इनका महीना बंद होने वाला है या महीना बंद हो चुका है, उसके बाद में अगर इस प्रकार की लेयर की थिकनेस ज़्यादा आ रही है तो फिर कैंसर की संभावनाएं काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। तो जब भी लेयर की थिकनेस ज़्यादा आती है तो डेफिनेटली हमें ये रूल आउट करना होता है कि कहीं कैंसर तो नहीं है, क्योंकि अंदर की लेयर का थिकनेस बढ़ने का सबसे कॉमन कारण है कि या तो कोई पॉलिप बन गया है जो कि सोनोग्राफी में डायग्नोस नहीं हो रहा, सिर्फ उसमें यही लिखा जा रहा है कि अंदर के लेयर की थिकनेस बढ़ गई है, या दूसरा कारण कैंसर भी हो सकता है। तो जब तक हम कैंसर को रूल आउट नहीं कर देते तब तक हम उसे नॉर्मल नहीं बोल सकते। तो कैंसर को रूल आउट करने के लिए हमें अंदर के लेयर की बायोप्सी लेनी होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि एंडोमेट्रियल बायोप्सी की जाए। एंडोमेट्रियल बायोप्सी करने के दो तीन तरीके हो सकते हैं। एक सिंपल ओपीडी प्रोसीजर होता है कि ओपीडी के अंदर ही आ, सिंपल कैन्यूला डाल के एक पतली प्लास्टिक की सिरिंज से एस्पिरेशन कर लिया जाता है, जिससे कि कुछ टुकड़ा बाहर आ जाता है और हम बायोप्सी के लिए भेज देते हैं।
दूसरा तरीका होता है कि पूरी बेहोशी देखिए हम डीएनसी कर दें, यानी कि सफाई कर दें पूरी, जिससे कि काफ़ी सारा टिश्यू आ जाता है तो उसमें कुछ छूटने की संभावनाएं कम हो जाती हैं। और एक तीसरा तरीका होता है hysteroscopic guided biopsy. Hysteroscopic guided biopsy का मीनिंग होता है कि आपने बच्चेदानी के अंदर दूरबीन डाली, यानी कि हिस्टेरोस्कोप डाला, फिर उसका अंदर से पूरा एग्जामिन किया कि अंदर की कैविटी में क्या नॉर्मल है, क्या एबनॉर्मल है, क्या पॉलिप है या और कोई समस्या है। फिर उसके बाद जो एबनॉर्मल एरिया दिखता है वहाँ से बायोप्सी लेना, इसको बोलते हैं हिस्टेरोस्कोपिक गाइडेड या टारगेटेड बायोप्सी। और यदि अगर पॉलिप है तो पॉलिप को बेस से कट कर कर उसको निकाल देना और उसकी फिर बायोप्सी भिजवा देना। तो इन तीनों में से जो सबसे बेस्ट तरीका है वो है हिस्टेरोस्कोपिक गाइडेड बायोप्सी लेना। हिस्टेरोस्कोपिक गाइडेड बायोप्सी से हमें अंदर की लेयर की पूरी कहानी पता चल जाती है, अंदर कोई बीमारी है या नहीं है, अंदर कोई पॉलिप है या नहीं है, या अंदर कोई कैंसर जैसी संभावनाएं तो नहीं बन रही हैं। क्योंकि जब आंखों से डायरेक्ट देखते हैं तो डेफिनेटली हमें अच्छे से पता चल जाता है कि ये Endometrium नॉर्मल है या नहीं है। क्योंकि रोज़ हिस्टेरोस्कोपीज करते हैं, रोज़ देखते हैं कि नॉर्मल क्या है, तो ऑटोमेटिकली आंखों को पता होता है कि एबनॉर्मल क्या है। और जैसे ही कोई चीज़ एबनॉर्मल दिखती है उसकी तुरंत वहाँ से बायोप्सी ली जाती है और उसको फिर बायोप्सी के लिए भेजा जाता है। और बायोप्सी में कंफर्म हो जाता है कि व्हाट इज़ दिस, कि ये कैंसर है, नॉन कैंसर है, कोई और कोई बीमारी है, तो जो भी बीमारी होगी बायोप्सी से कंफर्म हो जाएगी। तो आपको ये समझ में आया कि अंदर का लेयर का थिकनेस होना मेंस्ट्रुअल पीरियड पे भी डिपेंड करता है और उसके कारणों में एज पे भी काफ़ी ज़्यादा डिपेंड करता है। यंग एज के अंदर कैंसर की संभावनाएं काफ़ी कम होती हैं, बट फिर भी ये नहीं कहा जा सकता कि नहीं होती हैं, होती तो हैं लेकिन कम होती हैं। लेकिन अगर ये ओल्ड एज का पेशेंट है तो डेफिनेटली कैंसर की संभावनाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। बट उसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ कैंसर ही होगा और कुछ नहीं हो सकता। तो दोनों जगह दोनों बातें पॉसिबल है। इसके अलावा पॉलिप हो सकता है और पॉलिप का सटीक डायग्नोसिस डेफिनेटली हिस्टेरोस्कोपी से किया जा सकता है, तो उसमें डायग्नोसिस भी हो जाएगा और उसका इलाज भी हो जाएगा। डेफिनेटली एक वन सिटिंग में दोनों काम हो जाएंगे। तो आप अपने डॉक्टर से हिस्टेरोस्कोपी गाइडेड बायोप्सी के बारे में डिस्कस कर सकती हैं और हमारी एडवाइस यही है कि जब भी आपको बायोप्सी बोली जाए तो हिस्टेरोस्कोपी गाइडेड बायोप्सी ही करवाएं, ताकि अंदर का लेयर का पूरा स्टोरी हमें समझ में आए और कहानी पता चले, अंदर का डायग्नोसिस बना सके और टारगेटेड बायोप्सी ली जा सके। अगर आपके इससे रिलेटेड और कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।